नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए झारखंड के दिन भर की खबर जानते हैं।
jac board दसवीं बारहवीं रिजल्ट तेईस या चौबीस मई को हो सकता है जारी। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा का रिजल्ट तेईस या चौबीस मई को जारी कर सकती है। जैक ने सारी तैयारियां पूरी कर ली है। मिली जानकारी के अनुसार मुख्य अतिथि से समय मिल जाने के बाद परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया जाएगा। हालांकि जैक से रिजल्ट की तारीख को लेकर कोई आधिकारिक सूचना जारी नहीं की है। स्टूडेंट जैक की ऑफिशियल वेबसाइट से रिजल्ट देख सकते हैं। बता दें कि जैक कक्षा दसवीं की परीक्षा चौदह मार्च से तीन अप्रैल तक आयोजित की गई थी। वहीं कक्षा बारहवीं की परीक्षाएं चौदह मार्च से पाँच अप्रैल तक चली थी। वहीं दसवीं की परीक्षा के लिए बारह सौ पच्चीस और इंटरमीडिएट की परीक्षा के लिए सात सौ चौबीस परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। झारखंड बोर्ड दसवीं और बारहवीं की परीक्षा के लिए सात लाख अड़सठ हज़ार परीक्षार्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराया था, जिसमें से दसवीं में लगभग चार लाख चौंतीस हज़ार परीक्षार्थी और बारहवीं में लगभग तीन लाख चौंतीस हज़ार परीक्षार्थी शामिल हुए थे। Cm Hemant ने दुर्गा सोरेन की पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि दी। झारखंड आंदोलनकारी एवं पूर्व विधायक स्वर्गीय दुर्गा सोरेन की चौदहवीं पुण्यतिथि पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन लोवाडीह स्थित दुर्गा सोरेन चौक पहुंचे। सीएम ने अपने बड़े भाई की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि स्वर्गीय दुर्गा सोरेन का झारखंड आंदोलन और झामुमो की मजबूती में अहम योगदान रहा। उनके योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार दुर्गा सोरेन सहित राज्य के सभी शहीदों को सम्मान देने का काम कर रही है। कोई भी अपेक्षित नहीं रहेगा। सभी शहीदों के स्मारक स्थलों को विकास किया जाएगा। इस मौके पर मंत्री हफीजुल अंसारी, विधायक एवं दुर्गा सोरेन की पत्नी सीता सोरेन, अभिषेक कुमार पिट्टू, विनोद पांडे, सुप्रियो भट्टाचार्य, मुश्ताक आलम, हेमलाल मेहता सहित कई नेता एवं कार्यकर्ता उपस्थित थे। रांची में कला संस्कृति विभाग बच्चों के लिए लगाएगा समर कैंप। राज्य सरकार का सांस्कृतिक कार्य निदेशालय व पर्यटन, कला संस्कृति, खेलकूद एवं युवा कार्य विभाग बच्चों के लिए क्रिएटिव समर कैंप का आयोजन करने जा रहा है। 25 मई से 8 जून तक बच्चों के लिए कैंप लगेगा। यहाँ बच्चों को कला के विभिन्न आयामों से परिचित कराने के साथ साथ प्रशिक्षण भी दिया जाएगा। बता दें, स्कूलों में हुई गर्मी की छुट्टी को देखते हुए सरकार ने पहली बार इस आयोजन की रूपरेखा तैयार कर ली है। इसका उद्देश्य बच्चों को मोबाइल व टीवी के बजाय कलात्मक और सृजनात्मक गतिविधियों से जोड़ना है। पंद्रह दिवसीय क्रिएटिव समर कैंप के तहत विभिन्न गतिविधियां आयोजित की जाएगी। यहाँ बच्चे अपनी इच्छा के अनुसार किसी भी एक कला का विधा का चयन कर प्रशिक्षण हासिल कर सकेंगे।
चाईबासा से तीन आईडी बरामद। नक्सलियों के सुरक्षा बलों को उड़ाने की साजिश विफल हो गई है। सुरक्षा बलों ने कराईकेला थाना क्षेत्र के जंगल से तीन आईडी बरामद कर लिए हैं। मामले को लेकर पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने कहा है कि सूचना मिली कि प्रतिबंधित भाकपा नक्सली संगठन के शीर्ष नेता मिसिर बेसरा, अनमोल मोछू, चमन कांडे, अजय महतो, सागेन अंगरिया, आश्विन अपने दस्ता सदस्यों के साथ कोल्हान क्षेत्र में विस्फोटक करने के फिराक में है, जिसके बाद बटालियन को संयुक्त ऑपरेशन पर भेजा गया। अभियान के क्रम में रविवार को सुबह लगभग छह बजकर पचास मिनट पर कराईकेला थाना अंतर्गत ग्राम इंदुआ से पपरीदा जाने वाले कच्ची सड़क के आसपास जंगल क्षेत्र में पाँच किलो का तीन प्रेशर आईडी लगे मिले। पुलिस अधीक्षक ने बताया है कि विस्फोटक सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने के लिए लगाए गए थे। सुरक्षा बलों ने आईडी बरामद किया है और सुरक्षा की दृष्टि से मौके पर ही नष्ट कर दिया है। राष्ट्रपति दौरा, एनएसजी के घेरे में रहेंगी महामहिम, 6000 जवान की सुरक्षा। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 24 मई को तीन दिवसीय दौरे पर झारखंड आ रही हैं। उनकी सुरक्षा को लेकर झारखंड पुलिस ने पुख्ता तैयारी की है। रांची और खूंटी में चार चार अतिरिक्त एसएसपी रैंक के पदाधिकारियों के अलावा 50 अतिरिक्त डीएसपी तैनात किए जा रहे हैं। इसके अलावा राष्ट्रपति की सुरक्षा में एक हज़ार अतिरिक्त कनीय पदाधिकारियों के अलावा पाँच हज़ार अतिरिक्त जवानों को भी तैनात किया जा रहा है। वहीं आतंकवाद निरोधक दस्ता व बम निरोधक दस्ता डॉग स्क्वाड को भी राष्ट्रपति की सुरक्षा में तैनात किया जा रहा है। बता दें, राष्ट्रपति 24 मई की सुबह देवघर हवाई अड्डा पर उतरेंगी। वहां बाबा बैद्यनाथ मंदिर में पूजा अर्चना करेंगी। इसके बाद देवघर एयरपोर्ट से रांची एयरपोर्ट आएंगी। यहां से सड़क मार्ग से बिरसा चौक पहुंचेंगी और भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा पर माल्यार्पण करेंगी। झारखंड का मोस्ट वांटेड नक्सली दिनेश गोप गिरफ्तार। झारखंड पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। एनआईए और झारखंड पुलिस की संयुक्त कार्रवाई में झारखंड के मोस्ट वांटेड 25 लाख के इनामी दिनेश गोप को गिरफ्तार कर लिया गया। दिनेश गोप उग्रवादी संगठन पीएलएफआई का सुप्रीमो है। पुलिस सूत्रों को मिली जानकारी के अनुसार दिनेश गोप को झारखंड पुलिस ने एनआईए के सहयोग से नेपाल से गिरफ्तार किया है। बता दें, झारखंड पुलिस नक्सलियों के खिलाफ लगातार कार्रवाई कर रही है। चौतरफा दबाव नक्सलियों पर डाला जा रहा है, जिसके सुखद परिणाम भी देखने को मिल रहे हैं। इसी क्रम में बड़ी सफलता हाथ लगी है। पीएलएफआई का सुप्रीमो दिनेश गोप को एनआईए और झारखंड पुलिस ने संयुक्त ऑपरेशन करके गिरफ्तार कर लिया है। कहा जा रहा है कि दिनेश की गिरफ्तारी नेपाल से हुई है। झारखंड में छह लाख स्कूली बच्चों को नहीं मिला ड्रेस का पैसा। झारखंड के करीब छह लाख बच्चों को यूनिफॉर्म का पैसा नहीं मिल सका है। स्कूली शिक्षा व स्वच्छता विभाग की ओर से कई बार रिमाइंडर दिए जाने के बाद भी सभी बच्चों को राशि नहीं दी जा सकी। बता दें, यूनिफॉर्म का पैसा बच्चों के बैंक खाते में दिया गया था। जिन बच्चों का बैंक खाता नहीं था उनके लिए विद्यालय प्रबंधन समिति के खाते में राशि दी गई, लेकिन अभी भी सौ फीसदी बच्चों को ड्रेस मुहैया नहीं हो पाई।
स्थिति यह है कि सुदूर ग्रामीण के स्कूलों के साथ साथ राजधानी के स्कूलों के बच्चे भी पुराने यूनिफॉर्म में दिख जाते हैं। राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में करीब 40 लाख बच्चे नामांकित हैं। इनमें से 34 लाख बच्चों को पोशाक की राशि या फिर पोशाक मिल गई, लेकिन बाकी बच्चे इससे लाभान्वित नहीं हो सके। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने जिन बच्चों का बैंक खाता नहीं है, उनके अभिभावकों को खाते में राशि भेजने का भी निर्देश दिया था, लेकिन यह अभी सफल नहीं हो सका है। सौर ऊर्जा से जगमगाएगा झारखंड हाई कोर्ट का नया भवन। भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 24 मई को झारखंड हाई कोर्ट के नए भवन का उद्घाटन करेंगी। बता दें 550 करोड़ रुपए की लागत से भव्य झारखंड हाई कोर्ट भवन का निर्माण किया गया। नया हाई कोर्ट भवन अपने आप में कई तरह की खूबियों को समेटे हुए हैं। इन्हीं खूबियों में से एक है सौर ऊर्जा का बेहतरीन प्रयोग। झारखंड हाई कोर्ट अपनी बिजली आपूर्ति का अधिकांश भाग सौर ऊर्जा से पूरा करेगा। इसके लिए झारखंड हाई कोर्ट के पार्किंग से लेकर कई दूसरे एरिया को सोलर प्लेटों से ढक दिया गया है, जो अक्षय ऊर्जा का एक बेहतरीन साधन बने हैं। बता दें, झारखंड हाई कोर्ट के नए भवन के पार्किंग क्षेत्र में 2000 केवीए का सोलर पावर प्लांट लगाया गया है। पार्किंग क्षेत्र में ही सोलर पैनल है बनाया गया, जिससे झारखंड हाई कोर्ट को बिजली की आपूर्ति की जाएगी। सौर ऊर्जा के प्रयोग की वजह से झारखंड हाई कोर्ट को बेहद कम बिजली बिल का भुगतान करना पड़ेगा। गौरतलब है कि झारखंड सरकार की सौर ऊर्जा नीति के तहत ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट को लेकर व्यापक काम शुरू हुआ है। मासूम बच्चों को भी नहीं बकस रहे नक्सली। झारखंड के कोल्हान में नक्सलियों के द्वारा लगाए गए आईडी बमों की वजह से लगातार निर्दोष ग्रामीण की जान भी जा रही है। गुरुवार को भी नक्सलियों के द्वारा लगाए गए आईडी बम में विस्फोट होने की वजह से एक दस वर्ष के मासूम बच्चे की मौत हो गई। बच्चे की मौत के बाद ग्रामीण दहशत में हैं। बता दें, कोल्हान में पिछले सात महीने के दौरान नौ ग्रामीण नक्सलियों के बमों का शिकार हो चुके। दरअसल झारखंड के कोल्हान आज भी कई ऐसे क्षेत्र हैं जो पहाड़ों और जंगलों से घिरे पड़े हैं। इन क्षेत्रों में रहने वाले ग्रामीणों के लिए आजीविका का सबसे बड़ा साधन जंगल है। जंगल से लकड़ी और कई तरह के जंगली उत्पाद ग्रामीणों को मिलते हैं, जिन्हें बेचकर भी अपनी जीविका चलाते हैं। लेकिन इन्हीं जंगलों में नक्सलियों ने भी डेरा डाल रखा है। पुलिस से बचाव के लिए नक्सलियों ने जंगल के बड़े क्षेत्रों में जमीन के भीतर आईडी बिछा दिए हैं। झारखंड में मानसून लेगा लेट से एंट्री। इस बार भी झारखंड में मानसून के देरी से आने की संभावना है। बंगाल की खाड़ी के रास्ते मानसून केरल होते हुए देश के तटीय क्षेत्रों में प्रवेश करता है। इस बार केरल में चार दिन की देरी से पहुँचने का पूर्वानुमान है। आमतौर पर एक जून तक मानसून केरल पहुँच जाता है, लेकिन इस बार चार जून तक पहुँचने की संभावना है। इसका असर झारखंड में भी होगा। झारखंड में मानसून चौदह से पंद्रह जून तक प्रवेश कर सकता है, लेकिन इस बार चार से पाँच दिनों की दूरी से 18 से 20 जून तक राज्य में प्रवेश करने की संभावना है। इसका सीधा असर किसानों पर पड़ेगा। बता दें, देरी से मानसून आने के चलते वर्षा सामान्य से कम होने की संभावना भी है। पिछले साल 2022 में भी छह दिनों की देरी से 18 जून को मानसून ने झारखंड में प्रवेश किया था। मौसम विज्ञान केंद्र का पूर्वानुमान है कि अब की बार भी मानसून 18 से 20 जून तक राज्य में प्रवेश करेगा, जबकि झारखंड में 12 जून को मानसून प्रवेश की बात कही जा रही थी।
आदिवासी मंत्रालय की ओर से खोले जाएंगे उनहत्तर मॉडल स्कूल। आदिवासी मंत्रालय के सौजन्य से देश भर में उनहत्तर नए मॉडल स्कूल खोले जा रहे हैं, जिससे कुल तैंतीस हजार बच्चों को फायदा पहुंचेगा। ये बातें आदिवासी मामलों के केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने शनिवार को सरायकेला के भाजपा कार्यालय में जिला कार्य समिति की बैठक को संबोधित करते हुए कही। उन्होंने कहा है कि अब एप्पल फोन बनाने में झारखंड के आदिवासी बच्चों का भी योगदान है। आदिवासी मंत्रालय के माध्यम से यहाँ की बेटियों को टाटा ग्रुप की कुछ कंपनियों में भेजा गया था। आज वहाँ बच्चियाँ आत्मनिर्भर हैं। झारखंड के नर्सिंग संस्थानों में नामांकन की प्रक्रिया शुरू। झारखंड संयुक्त परीक्षा प्रवेश परीक्षा ने राज्य के सरकारी और गैर सरकारी नर्सिंग संस्थानों में एएनएम और जीएनएम कोर्स के लिए शैक्षणिक सत्र तेईस चौबीस में नामांकन की प्रक्रिया शुरू कर दी। नामांकन लिखित परीक्षा में प्राप्त अंक के आधार पर तैयार मेरिट लिस्ट से होगा। नामांकन परीक्षा में शामिल होने के लिए जेसीईसीईबी के वेबसाइट से ऑनलाइन आवेदन जमा किए जा सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि 16 जून है। नामांकन परीक्षा जिले के पांच जगहों पर होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स पर अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.